नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Kuch Baate Waate में स्वागत है दोस्तों। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य करें। इस बार का farmers protest मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं ये मोदी जी के हक में जा रहा है। भाजपा को इस Farmer protest से फायदा ही होने वाला है। दोस्तों क्यों होने वाला है, इसके पीछे कुछ कारण मैंने ढूंढ के रखे हैं और ये सारे कारण सुनने के बाद अगर आपको लगे कि और इसमें आप कारण जोड़ सकते हैं तो आप जोड़िएगा दोस्तों। चलिए आइए एक एक कर कर सारे के सारे रीजंस को मैं लेके आता हूं। देखिए, पहली बार जब farmers protest हुआ था उसमें एक Dalit ko bedardi se maar diya gaya था, पीट पीट के उसको लटका कर उसको मार दिया गया था। उस पे इल्जाम लगाया था कि इसने बेअदबी की है, ठीक है। ये देखा, उसी farmers protest में देखा कि एक Bengal ki Beti ka Balatkar ho gaya, ठीक है। Hazaro crore rupee ka nuksaan ho gaya बिजनेसमैन का, लाखों लोग जो थे परेशान हो गए क्योंकि वो दिल्ली में आ नहीं पा रहे थे, जा नहीं पा रहे थे, अपने काम नहीं कर पा रहे थे। लाखों लोगों को तकलीफों का सामना करना पड़ा। Farmer protest ke naam par protest karne wale log जो थे उन्होंने George Soros, Khalistani, कनाडा से पैसा आने ले लेके खूब Pizza खाए, parathe खाए, पा, पास्ता खाए, पता नहीं क्या क्या चीजें खाए और daaru खूब दबा के पी उन लोगों ने। ये सब लोगों ने देखा है ना। उसके बाद देश की बेइज्जती करने में भी इन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी। इन्होंने Laal Qila pe chadkar Bharat का झंडा उतार दिया और khalistani jhanda लगा दिया वहां पर 26 जनवरी के दिन। ये भी दोस्त, ये भी आ, लोगों ने देखा। लोग देख रहे थे कि protesters toh kah rahe the कि pichali baar toh Modi Punjab aaya tha तो बचकर चला गया, इस बार आएगा तो बचेगा नहीं। तो लोग तो ये देख रहे हैं, सुन भी रहे हैं कि इनकी, इनका मकसद क्या है। लोग ये भी देख रहे हैं कि, और उन्होंने देखा भी था, सुना भी था कि योगेंद्र यादव कह रहे थे कि जो पहला Farmer protest था वो तो भाई जो इलेक्शंस होने वाले थे यूपी और इन सब जगहों के, वहां के लिए हम पिच बना रहे थे ताकि अखिलेश यादव कांग्रेस इस पिच पर खेल सके और जीत सके, है ना दोस्तों। तो ये भी सुना, इस बार भी वैसा ही हो रहा है। इस बार तो लोग बोल रहे हैं कि हमें ईवीएम नहीं चाहिए, हमें तो बैलेट पेपर चाहिए ताकि उसको लूट सके, है ना। तो लोग ये भी सुन रहे हैं और ये समझ भी रहे हैं, ठीक है। लोगों ने ये भी देखा कि भाई Farmer protest में आए farmers ने, सो कॉल्ड farmers ने भाई जो पुलिस वाले थे उनकी भी पिटाई कर दी, है ना। तो ये भी लोग देख रहे थे। लोगों ने ये भी देखा दोस्तों कि 95% जो देश का किसान है, जो farmers bill आया था उसके फेवर में था।
लेकिन सरकार को जब लगा कि इसमें खालिस्तानी देश को तोड़ने वाले लोग और बाहरी शक्तियां इसमें लग गई है, तो सरकार ने इस बिल को वापस ले लिया। तो लोग ये कह रही कि भाई आपने तो ले लिया पाँच परसेंट लोग जो farmers हैं आपके, या फिर एक परसेंट दो परसेंट उनके कहने पे आपने फार्म्स बिल ले लिए, लेकिन हमें तो चाहिए ना, ठीक है। तो ये आवाज़ अब धीरे धीरे जो है निकल के आने लगी है। उसके बाद आ-, आगे आते हैं Supreme Court, जिसने इस मामले को, इस बिल को रिव्यू किया, उस पर जजमेंट आया। जब उसने जजमेंट दिया तो उस जजमेंट में उसने कहा कि ये जो farm bill है ये किसानों के फेवर में, आ, बिल है ये, है ना। तो किसान तो भाई ये सुन, सुन रहे हैं और उन्हें सुना है, उन्हें याद भी है कि भाई ये जो फार्म बिल्स थे ये हमारे फेवर में थे। तो उनको लग रहा है कि भाई ये अच्छी खासी जो डील मिली थी वो भी चली गई। तो ये है, लोग ये भी देख रहे हैं दोस्तों कि इस बार जो फार्म, जो farmers protest हो रहा है, इसमें जो इन लोगों ने डिमांड रखी है दस हजार साठ साल के बाद के लोगों को, उनको farmers को, उनको दस हजार रुपये की पेंशन चाहिए, ठीक है। मैंने कहीं सुना कि भाई जो बारह ग्राम का जो सोना है, टिकैत जी कह रहे थे कि बारह ग्राम के सोने के हिसाब से हमारा जो है तीन सौ किलो का जो, आ, जो क्या बोलते हैं चावल है चाहे आपका गेहूं है, उसके हिसाब से कर देना चाहिए। तो यानी अगर जब आप इसका एक केजी का आप निकालेंगे दोस्तों तो वो दो सौ अस्सी रुपया केजी के करीब आता है। यानी कि अभी जिस रेट पे मिल रहा है आपको गेहूं उसका दस गुना हो जाएगा, है ना। तो ये आप ये भी सोचने वाली बात है कि ऐसी ऐसी बातें वो लोग ऐसी ऐसी चीज़ें मांग रहे हैं। वो कह रहे हैं कि भाई जो स्वामीनाथन जी की जो रिपोर्ट थी जिसे कि कांग्रेस ने सरे से नकार दिया, दो हज़ार दस में पार्लियामेंट ने कहा कि हम इस रिपोर्ट को रिजेक्ट करते हैं, इसको इम्प्लीमेंट नहीं किया जा सकता है। दो हज़ार छह में ये रिपोर्ट आ गई थी दोस्तों, और दो हज़ार चौदह तक कांग्रेस की सरकार थी और कांग्रेस की सरकार ने उसको इम्प्लीमेंट नहीं किया। और आज राहुल गांधी कह रहे हैं कि हम इसको इम्प्लीमेंट करेंगे। तो कांग्रेस लोग तो देख रही है, समझ रही है, वो कांग्रेस ये भी देख रही है कि कर्नाटक में या फिर तेलंगाना में वो किस तरह से लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं और किस तरह से वहाँ के जो डेवलपमेंट हो रहा है, जो हुआ जो डेवलपिंग डेवलप्ड स्टेट कहा कहे जाते थे भारत में, वो किस तरह से आज बजट सरप्लस स्टेट से आज बजट डेफिसिट वाले स्टेट बन गए हैं। तो लोग ये सारी चीज़ें देख रहे हैं दोस्तों, है ना।
और इसी के साथ साथ पंजाब के जो लोग हैं ना, आम लोग हैं, वो भी परेशान हो गए हैं। आए दिन ये जो farmers protest वाले हैं, कहीं ना किसी किसी भी हाईवे का रास्ता रोक देते हैं, किसी इम्पोर्टेंट सिटी में हंगामा कर देते हैं। और वो लोग अब पूछते हैं कि भाई तुम्हें चाहिए क्या? मोदी हर साल तुम्हें छह हजार रुपया देता, तुम्हारे लोन माफ कर दिए, हाँ तुम्हें घर बना कर दे रहा है, तुम्हारे घर में सिलेंडर डाला, पानी जल से नल आ रहा है, टॉयलेट दिया, सब कुछ तो मोदी कर रहा है, दे रहा है तुमको, है ना? तो अब तुम ऐसे ऐसे काम क्यों कर रहे हो? तो दोस्तों लोग जो है ना, ये सारी क्वेश्चंस पूछ रहे हैं। और इस बार जो जो farmers आए भी हैं ना, इस बार सिर्फ पंजाब से आए, पंजाब वाले जो है हंगामा कर रहे हैं, हरियाणा से इस बार आए नहीं, राजस्थान से नहीं आए, उत्तर प्रदेश वाले भी जो है वो भी आराम से बैठे हुए हैं। उनको जो है गन्ने का जो भाव होता है एकदम टकाटक एकदम टाइम पे मिल जाता है, आज बेचा कल परसों तक बैंक अकाउंट में आप पैसे आ जाते हैं, तो वो तो भाई वो तो एकदम एकदम चंगे हैं, है ना। तो ये बात जो है, जो भारत का जो आम नागरिक है, जो किसान है, वो पूछ रहा है। और इसीलिए मैं कह रहा हूँ दोस्तों कि इस बार का जो फार्म प्रोटेस्ट है ये कहीं ना कहीं मोदी को फायदा ही देगा, नुकसान नहीं होने वाला है इससे, ठीक है ना। वो अलग बात है कि इस बार फिर से वो लोग हुड़दंग करेंगे और लोगों को परेशानियां होंगी, उसमें कुछ नहीं किया जा सकता। सरकार देखिए इस बार एक चीज, एक और चीज़ देखने को मिली कि इस बार जो है सरकार जो, जो है थोड़ी कड़क हो गई है। और जो अभी रिसेंटली police walo का जो बयान आया है या फिर उनको जो इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं police walo को कि अगर farmers जो प्रोटेस्ट में जो आए सो कॉल्ड farmers हैं, अगर ये लोग पत्थर फेंकते हैं, एग्रेसिव होते हैं, तोड़फोड़ करते हैं, तो आपको चुपचाप वहाँ पे खड़े नहीं होना है, आपको भी अपनी लाठियाँ भाजनी है, आपको भी टीयर गैस शेल्स जो है इनके ऊपर फेंकने हैं, इनकी हिम्मत आपको तोड़नी है दोस्तों। तो ये बस मैं यही खाली कहना चाहता था दोस्तों कि इस बार का जो फार्म जो ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं, मेरे ख्याल से लोग इसकी सच्चाई जान चुके हैं और ये भी जान चुके हैं कि जो फार्म बिल्स थे या फिर जो इस बार के जो इनके जो डिमांड्स हैं, उस डिमांड को ना तो कांग्रेस मान सकती है, ना ही तो भाजपा, ना ही तो Modi Sarkar मान सकती है। इनकी डिमांड ही ऐसी इस, इस तरह की है। एक बार आप डिमांड को देखिए और आपको खुद ही पता चल जाएगा कि भाई ये जो डिमांड है इसको मानना मतलब देश को बैंकरप्ट कर देना है, इन्फ्लेशन को जो अभी 4-5% पे अटका हुआ है उसको आपको 30%, 40%, 50% पे लेके जाने की बात हो रही है, या फिर हो सकता है डबल भी हो जाए इन्फ्लेशन, ठीक है ना। तो आप ये सोच सकते हैं।
तो दोस्तों मेरा तो यही मानना है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और आपको लगता है कि जो मैंने बोला उसमें पॉइंट्स अच्छे हैं तो इसको शेयर भी अवश्य कीजिएगा दोस्तों। दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।